उचले खबरों में आगे पढ़ेंगे यूट्यूबर एलविश यादफ की बढ़ सकती है मुश्किले तो बड़ी खबर आपको बता रहे आठार रुप्यों के खिलाफ चार्ज शिट दाकिल नॉटा पुलिस ने फाइल की 1200 पेज की चार्ज शीट तो सापो का जहर सप्लाई मामले में आई एपसेल रिपोर्ट रेव पार्टी में इस्तेमाल होता था सापो का जहर तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बतारे यूट्यूबर एलविश यादफ की बढ़ सकती है मुश्किले तो आठार रुप्यों के खिलाफ चार्श दाकिल की गई है नॉटा पु मुश्किलों में बिरते हुए एलविश यादफ अभी फिलाल बेल पर बहार संबद आता अमिश चौदरी हमारे साथ लाइफ जुड़ गए नॉड़ा से सीधा उनी करू करते हैं एक बार पर से अमिश यादफ की मुश्किले बढ़ते हुए नजर आ रही है बिल्कु देखे जिस तरीके से नॉवंबर में एलविश यादव के खिलाब एफ यादव दरज की गई थी और उस एफ यादव में तमाम संगीन आरोप एलविश यादव और उसके साथियों पर लगाए गए थे उसके बाद पुलिस ने पांच आरोपियों को एफ सहीद गरफतार कर चुकी है और उनकी गरफतारी के साथ साथ तकरीबन 24 ऐसे लोग हैं जिन से पुलिस ने पूस्टाच की उन पार्टियों के दोरान सापों को मंगाया जाता था उसके जहर का इस्तमाल किस तरीके से किया जाता था और जिन जिन जगहों पर ये रेव पार् फारम हाउस या मेरिज होम जो भी वो जगा थी वहां की सीची टीवी फुटेज भी पुलिस ने अपनी केस डाइरी में लगाई है यानि जो बारे सो पन्नों की चार्ज सीट पुलिस द्वारा तैयार की गई है उसमें तमाम जो सबूत पुलिस के नवंबर से अभी तक की जाच में सामने आए उन तमाम सबूतों को आधार मानते हुए 24 गभाओं के बयान और सीची टीवी फुटेज के साथ चाथ जो सापोगा जहर इनके पास से बरामत हुआ था उसकी जैपूर से एफसल रिपोर्ट जो आई थी उस रिपोर्ट को भी इस चार्ज सीट में लग एल्विस यादों को लगातार गेटर नोड़ा के सूरजपूर कोट में अपनी जो पेशी है उस पर आना होगा और आने वाले जिनों में कोट किस तरीके का निनने लेती है इन तमाम आरोपों को लेकर इसमें सजा होने का भी प्राविधान है अगर एंडी पेस एक्ट की ब वारा तैयार किया गया तमाम गवाओं के बयानों को इसमें रखा गया जो चार्शीट कोट में पेश की गई है इनमें किन-किन बातों का जिक्र है क्या-क्या आरोप है जरा वो भी बताएगा बिल्कुत देखे जिस वक्त F.I.R. दर्ज कराई गयी थी उस वक्त P.F.A. जो संस्ता है जिसने F.I.R. दर्ज कराई थी उनके पास कुछ इस्टिंग ओपरेशन और कुछ ओडियो रिकोर्डिंग थी फोन पर बातचीछ होने के दोरान जिसको आधार मानते हुए उस F.I.R को दर्ज कराया गया था उसी F.I.R. को आधार मानते हुए पुलिस ने आगे की जाज शुरू की और जिन जिन जगह ओपर रेव पार्टी की जाने की बात सामने आये थी उन तमाम जगह ओपर पुलिस गई और जिन लोगों के उपर आरोप लगाये थे उनकी उस तारीक में जो फोन की लोकेशन है वो उस जगह पर पाई गई सीसी टीवी फुटेज के अंदर उनकी फुटेज मिली इन तमाम चीजों को आधार मानते हुए और जैसे ही F.S.L. रिपोर्ट जो इनके पास से 20 मिली मीटर सापों का जहर मिला था उसकी F.S.L. रिपोर्ट आई उसके ब बढ़ाई गई थी F.I.R. में N.D.P.S. एक्ट सापों का जहर इनके पास से मिला था उसके अंदर जो कोकीन है उसकी मातरा पाई गई थी जिस लिहाज पर N.D.P.S. एक्ट को इसमें बढ़ाया गया था तो वो F.S.L. रिपोर्ट में उस बात की पुष्टी हुई इन तमाम तत्यों को सीची टीवी फुटेज के साथ में इनकी फोन को डिटेल और मोबाईल की लोकेशन तमाम चीजों को आधार बनाते हुए एक कड़ी से दूसरी कड़ी को जोड़ते हुए जैसे एक राहुली आदव नाम का किरदार इस पूरे केस में सामने आया था राहुली प्रिसल रिपोर्ट में तो इस बात को फुक्ता कर लिया गया है और अब बारह सो पेज की ये चार्शिट भी दाखिल हो गई आगे से जाच केसे बढ़ते ही देखना होगा फिलाल बहुत शुक्री